Word problem discuss करेंगे हम जी। स्टेटमेंट है कि a rectangular piece is 8 centimetre long and 5 centimetre wide. A strip of width 1 centimeter is cut off all around the piece. Find the area of the remaining piece and piece cut off. मतलब अब इस बात को मैं यूं समझाता हूं कि फ़र्ज़ करें हमारे पास ए बी सी डी ये एक rectangular प्लेट है, ठीक है। यानी इसलिए मैं इसे rectangular प्लेट कह रहा हूँ कि इस क्लोज्ड फिगर जिसकी के चार साइडें हैं, इसकी अपोजिट साइड्स बराबर है, A B side D C side के बराबर है और ए डी साइड जो है वो बी सी साइड के बराबर है और हर कॉर्नर एंगल 90 डिग्री का है। तो ये एक रेक्टेंगल है, ठीक है। अब इसने एक एरिया कवर किया हुआ है, ठीक है, जो कि अगर मैं इसे शेड करूं तो हम इसे देख सकते हैं कि इसने कितना एरिया जो है वो कवर किया हुआ है। देखें यहाँ पर जैसे ये लाइट पिंक एरिया और सॉरी बल्कि यहाँ पर इसको मैं और डिफरेंट कलर शो करता हूँ, ये ये तमाम एरिया इस क्लोज फिगर ने ऑक्यूपाई किया हुआ है, ठीक है। अब एक स्ट्रिप, एक बारीक सी आप यूं समझ लें कि अगर ये मेटल की हो तो एक पट्टी आप काट रहे हैं इस तरह से कि वन इंच चारों तरफ से आपने गैप रखते हुए काटा है इसे, ठीक है। तो ये जो आपको वाइट कलर में रीजन नज़र आ रहा है, या चलें अगर मैं जो काट लिया हमने कट कर लिया, अगर उसको मैं ब्लू कलर में शेड कर दूं तो ये जो रीजन है ये स्ट्रिप का है, जिसकी कि चार मतलब ये कटी इस तरह से कि इसकी जो विड्थ थी इस रेक्टेंगल की, ठीक है, उस उस उसमें से वन सेंटीमीटर आपने कम कर लिया, यहाँ से वन सेंटीमीटर, चारों तरफ से वन वन सेंटीमीटर का गैप रखते हुए आपने इसे काटा हुआ है। अब इस जो स्ट्रिप है इसका एरिया हमने एक तो मालूम करना है, ठीक है, कि ये कितना है, और जो रिमेनिंग पीस है, यानी रिमेनिंग पीस मीन्स के जो वाइट कलर में है, ये एरिया हमने मालूम करना है कि ये कितना है, ठीक है। ये दो बातें हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ से तो हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि टोटल लेंथ थी एट सेंटीमीटर, जिसमें से वन सेंटीमीटर यहाँ से कम हुआ है और वन सेंटीमीटर ही यहाँ से कम हुआ है, तो टू सेंटीमीटर ओवरऑल जो लेंथ है उसमें कमी आई है। तो सिक्स सेंटीमीटर इस जो रेक्टेंगल अभी नज़र आ रहा है वाइट कलर में, इसकी लेंथ होगी। और अगर इसकी विड्थ देखी जाए तो टोटल विड्थ थी फाइव सेंटीमीटर, जिनमें से वन सेंटीमीटर यहाँ से कम हुई है और वन सेंटीमीटर यहाँ से कम हुई, तो यानी टू सेंटीमीटर ओवरऑल कम हुई, तो थ्री सेंटीमीटर इसकी विड्थ रह गई है, ठीक है। तो हम जानते हैं एरिया का फार्मूला कि लेंथ को मल्टीप्लाई किया जाता है विड्थ के साथ, ठीक है। ये बल्कि यहाँ पे मुझसे मतलब सही तरह लिखा नहीं गया। ओवरऑल अगर हम इसमें अब इसकी वैल्यूज़ को पुट करें कि सिक्स सेंटीमीटर को मल्टीप्लाई करें थ्री सेंटीमीटर से, तो इस वाइट कलर रीजन का एरिया आ जाएगा एटीन स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है जी। अब जो टोटल एरिया है इस रेक्टेंगल का, टोटल एरिया वो अगर आप देखें तो वो कितना है, उसकी टोटल लेंथ कितनी है, एट सेंटीमीटर है, और टोटल विड्थ कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है। तो एट को फाइव टाइम ऐड करें या आप मल्टीप्लाई कर दें, एक ही बात है, ये फोर्टी स्क्वायर सेंटीमीटर आता है। अब अगर टोटल एरिया में से ये वाइट वाला एरिया निकाल दिया जाए तो जो रिमेनिंग एरिया है ये आ जाएगा, जो कि area of the piece cut off है, ठीक है, area of piece cut off. Remaining piece का एरिया तो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, ठीक है, ये, ये रिमेनिंग, रिमेनिंग पार्ट है, ठीक है, ये उसका एरिया था और ये, अ, पीस कट ऑफ का एरिया है, जो कैसे आएगा कि आप फोर्टी स्क्वायर सेंटीमीटर में से माइनस कर देंगे एटीन स्क्वायर सेंटीमीटर, तो एटीन में टू ऐड करें ट्वेंटी, और इसमें मजीद, अ, अगर ट्वेंटी ऐड करें तो फोर्टी बनता है। इसका मतलब ट्वेंटी टू स्क्वायर सेंटीमीटर ये जो है इस शेडेड रीजन का या बॉर्डर जो आपको नजर आ रहा है उसका एरिया है।